हेलो दोस्तों दोस्तों इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं जो आपके Disability इंडिकेटर है उनको। तो इससे पहले हम जो आपका सेकंड चैप्टर था PSM के अंदर मेजरमेंट इन हेल्थ, उसके अंदर ऑलरेडी तीन पार्ट कर चुके हैं। Rate ratio proportion first video में किया था, उसके बाद हमने सेकंड वीडियो के अंदर Mortality इंडिकेटर डिस्कस किया था और थर्ड वीडियो के अंदर हमने मॉर्बिडिटी इंडिकेटर ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। तो इस वीडियो के अंदर जो लास्ट पार्ट है, फोर्थ पार्ट है इस चैप्टर का, measurement in health second chapter का, वो हम Disability इंडिकेटर डिस्कस करने वाले हैं, जो आपके मेनली तीन होते हैं, DALY, HALE और Sullivan's index. लेकिन जो Sullivan's index है वो आज के टाइम पे यूज नहीं होता है, एब्सोल्यूट हो चुका है। लेकिन जो बाकी दो बच गए उसको हमें समझना है कि होता क्या है, कैसे कैलकुलेट करते हैं और क्या इसकी इंपॉर्टेंस है। ठीक है, तो सेक आपका हम पहले स्टार्ट करते हैं हम अपना तीन, जैसे मैंने आपको अभी बताया कि तीन इंडिकेटर होते हैं। Disability मतलब आपका डिसेबल्ड है न तो मो कोई, तो तीन में से जो Sullivan's index है सेकंड वाला वो आपका यूज़ नहीं होता इस टाइम पे। तो मेनली आपको दो पढ़ने होते हैं, DALY और HALE। DALY होता है Disability एडजस्टेड लाइफ ईयर और HALE होता है हेल्थ एडजस्टेड लाइफ एक्सपेक्टेंसी। तो आप देखिए, आप हम इस डिटेल में समझे उससे पहले हमें एक बात पता होना चाहिए कि मेन इन दोनों डिफरेंस क्या होता है। जो DALY होता है Disability एडजस्टेड लाइफ ईयर, इसके फुल फॉर्म से पता चल रहा है कि जो Disability है ना, जितने साल तक इंसान Disability के साथ जिया है वो मेनली Disability को इंक्लूड करता है DALY। लेकिन HALE जो है वो उसके अंदर एच मतलब हेल्थ, हेल्थ तो हेल्थ है तो मतलब जो हेल्दी लाइफ जिया है ना इंसान, वो इंक्लूड करता है HALE। और जो Disability के साथ जो मेनली उसने ईयर जी है, जितनी लाइफ जी है, वो इंक्लूड करता है DALY। जो डिटेल में समझते हैं तो DALY मतलब Disability एडजस्टेड लाइफ ईयर्स। तो सबसे पहले बात होती है कि आपका बर्डन होता है किसी डिजीज़ का, उसको एक्सप्रेस करता है DALY। उसके बाद इसमें दोनों चीज़ आप इंक्लूड होती हैं। देखिए फॉर एग्जांपल किसी भी इंसान का एक्सीडेंट होता है, एक्सीडेंट होने के बाद मान लीजिए आपको एग्जांपल देता हूँ, उसने पचास साल की एज में उसकी नॉर्मल एक्सीडेंट होता है, उसको नॉर्मल जीना होता है सौ साल, ठीक है, सौ साल जीना होता है, लेकिन उसकी वजह से, एक्सीडेंट की वजह से ये सिर्फ जी पाता है अस्सी साल, ठीक है, बीस अस्सी साल। तो मतलब सौ साल नॉर्मल जीता, ये एक्सीडेंट नहीं हुआ होता तो सौ से अस्सी में मतलब कि आपकी प्रीमेच्योर डेथ हुई है इसकी, कितने साल की, बीस साल की। सौ जीना था लेकिन एक्सीडेंट की वजह से सिर्फ अस्सी साल जी जी पाया। तो मतलब एक डेथ, डेथ मतलब जो प्रीमेच्योर डेथ है ना, वो year of life loss due to premature death, ये भी इंक्लूड होता है इसके अंदर जो वाई एल एल होता है। और सेकंड होता है कि जो आपने नॉर्मल यदि एक्सीडेंट नहीं हुआ होता तो ये नॉर्मल यहाँ से पचास के बाद अच्छी तरह जीता, लेकिन एक्सीडेंट होने की वजह से पचास से अस्सी साल के बीच में ये क्या करेगा, Disability के साथ जिएगा। मतलब इसका फॉर एग्जांपल जो पैर है वो लॉस हो गया या हाथ है वो लॉस हो गया, जो भी कोई भी, ठीक है, Disability पार्ट है बॉडी का वो लॉस हो गया, उसकी वजह से Disability. तो मतलब पचास से अस्सी साल, मतलब तीस साल उसने Disability के साथ जिया, तो बीस साल डेथ कम, मतलब बीस साल आपके डेथ प्रीमेच्योर डेथ के हो गए और तीस साल आपके इसके हो गए Disability एबिलिटी के। तो मतलब नॉर्मली दोनों को जोड़ देते हैं DALY, वो आता आपका I year of life lost plus year of life lived with disability, इन दोनों को जोड़ते हैं तो हमारा इंडिकेटर आता है DALY. तो DALY आपका दोनों को इंक्लूड करता है, एक तो उसकी वजह से प्रीमेच्योर डेथ को, एक आपका जिसकी इसकी वजह से जो Disability हुआ है उसने कितने साल तक उस Disability के साथ जिया है, वो दोनों को इंक्लूड करता है DALY. तो DALY, एक DALY का मतलब होता है one year of healthy life lost. इस एग्जाम्पल के साथ इस, इस बात को समझें तो देखिए इस केस में हमने कैलकुलेट किया DALY कितना आया, बीस ये तीस ये पचास, मतलब है पचास DALY का मतलब है पचास year of healthy life lost, क्योंकि उसने पचास साल के बाद तो हेल्दी लाइफ जी नहीं, तीस साल तो वैसे Disability के साथ जिया और बीस साल उसको वैसे कम हो गए, तो मतलब पचास साल ही वो जी, जी पाया। तो वो आपका हो जाएगा। इस तरह से हम DALY निकालते हैं और ये इसका फार्मूला होता है। तो ये आप सिंपल इस एग्जाम्पल से आप याद रखिएगा कि ये मेनली डेथ और Disability दोनों को इंक्लूड करके हमारे को डाटा देता है, या DALY, और ये आपका बर्डन को एक्सप्रेस करता है और Mortality और Disability दोनों को मेजर करता है। लेकिन जो सेकंड वाला है, जो हमारा सेकंड आपका इंडिकेटर था, वो आपका हेल्थ एडजस्टेड लाइफ एक्सपेक्टेंसी, वो आता है HALE. HALE आपका क्या होता है, नाम इसमें सबसे पहले चल रहा है हेल्थ। हेल्थ मतलब जो हेल्थी लाइफ जिया है इंसान, उसको मैंने इंक्लूड करता है ये। तो ये आपका क्वांटिटी और क्वालिटी ऑफ लिविंग है ना, दोनों को मेजर करता है। फॉर एग्जांपल ये नॉर्मल एक लाइफ है, लाइफ है, ठीक है, इंसान की। तो इसके अंदर एक छोटा सा यहाँ पर एक ट्रॉमा होता है, इंसिडेंट होता है। तो ये मान लीजिए एक साल है Disability के साथ जिया, फिर वो ठीक हुआ, उसके बाद फिर से आ, उसने चार साल Disability के साथ जिया, उसके बाद फिर से एक बार एक मोमेंट आया जिसमें इसको कुछ ट्रॉमा हुआ, एक्सीडेंट हुआ, जो भी हुआ, उसकी वजह से इन्होंने फाइव ईयर Disability का जिया। तो मतलब वन एक चार पाँच, मतलब दो दस साल ये Disability के साथ जिया अपनी लाइफ के अंदर। लेकिन इस केस में दस साल जिया है, तो जो बाकी बच गए, जो उसने नॉर्मल जो फुल हेल्थ के साथ जिया है, number of year an individual can live in full health condition under existing, existing condition. तो मतलब बाकी जितने भी साल बच गए जो इसने हेल्दी लाइफ जिया है, वो मेनली आपका बताता है HALE, H A health adjusted life expectancy. तो ये आपका क्वालिटी तो आपका हो ही गया कि सिर्फ हेल्थ को इंक्लूड कर रहा है, क्वांटिटी ये बता रहा है कि कितना कर रहा है, ठीक है। तो आपको ये आपका ज़्यादा एक अच्छा इंडिकेटर होता है किसी भी Disability को इंडिकेट करने के लिए। तो आपका जितना ज़्यादा बर्डन होगा Disability का या लाइफ के अंदर, उतना ही HALE कम होगा, क्योंकि HALE सिर्फ हेल्थ है, हेल्थ को इंडिकेट कर रहा है, मतलब जितनी ज़्यादा Disability उतना कम HALE, समझे। लेकिन उसमें क्या क्या है आपके DALY के अंदर जितनी ज़्यादा Disability उतना ज़्यादा DALY, समझे, कि उसके अंदर DALY इंक्लूड होता है। लेकिन इसमें जितना, इसमें सिर्फ हेल्दी लाइफ इंक्लूड होता है, तो जितनी ज़्यादा Disability होगा मतलब उतना कम हेल्दी लाइफ होगी और उतना ही कम आपका HALE होगा। तो more burden is equal to less HALE. तो एक बात आती है कि बेस्ट इंडिकेटर कौन सा होता है जो बर्डन को, जो बर्डन है डिजीज़ को वो इंडिकेट करता है, वो होता है आपका HALE. HALE आपका बेस्ट होता है, DALY भी बर्डन को बताता है लेकिन बेस्ट होता है HALE. तो इसके रिलेटेड आपके तीन क्वेश्चन आते हैं बर्डन ऑफ डिजीज रिगार्डिंग, कि आपके हमें ऑलरेडी जो सेकंड पार्ट किया था Mortality इंडिकेटर, उसमें हमने देखा था जो PMR होता है प्रोपोर्शनल Mortality रेट, वो आपका क्या होता है कि बर्डन ऑफ डिजीज़ को इंडिकेट करता है। उसके बाद हम थर्ड पार्ट किया था मॉर्बिडिटी इंडिकेटर, उसमें मैंने बताया था कि जो प्रिवेलेंस होता है वो आपका मोर जो बर्डन डिजीज़ को इंडिकेट करता है। लेकिन यहाँ पर आप मैं इस डिस पार्ट के अंदर हमने डिस्कस किया कि HALE आपका सबसे ज़्यादा बेस्ट इंडिकेटर होता है और हेड बर्डन को इंडिकेट करता है। सिर्फ आपसे न किसी Mortality और मॉर्बिडिटी को इंडिकेट किए पूछा जाए कि बेस्ट इंडिकेटर कौन सा है जो आपका बर्डन को इंडिकेट करता है, तो वो आएगा HALE। यदि HALE ऑप्शन में नहीं है तो उसके बाद आएगा DALY, ठीक है। HALE DALY से बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन जब Mortality और मॉर्बिडिटी दोनों को ना मेंशन करे क्वेश्चन के अंदर तो आपको प्रिवेलेंस और PMR आंसर देना होता है, ठीक है। तो ये आपके मेन आपके हैं disability इंडिकेटर। इससे पहले दोस्त हम आपके जो बाकी तीन पार्ट थे मेजरमेंट हेल्थ के, rate ratio proportion, mortality indicator के अंदर पांच हमने पढ़े थे और मॉर्बिडिटी इंडिकेटर में दो पढ़े थे, ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं। आप यदि नहीं देखा है, ये वीडियो देखना चाहते हैं, जो PSM है Community medicine प्ले लिस्ट है, उसमें जाके आप देख सकते हैं, चेक कर सकते हैं। और उसके बाद हम जो हमारा नेक्स्ट चैप्टर है वो स्टार्ट करेंगे हम इन्फेक्शियस डिजीज़ एपिडेमियोलॉजी, जो आपका उसके अंदर पाँच छः टॉपिक है, उसको हम लगभग तीन चार वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे और बहुत कम टाइम के अंदर आपको मैंने हाई यील्डिंग पॉइंट बता रहा हूँ। और आपका ये जो वीडियो है आपके जो नीट पीजी के लिए तो हेल्प होगा ही नेक्स्ट एग्जाम के लिए, साथ साथ आपके जो वाइवा होता है, आपका जो कॉलेज एग्जाम होता है शॉर्ट नोट, वहाँ से भी आपके बहुत सारी चीज़ें यहाँ से कवर हो जाएंगी और क्लियर हो जाएंगी। तो इस वीडियो से होप कि आपको हेल्प हुई होगी। यदि ऐसा है तो वीडियो को LIKE और चैनल को SUBSCRIBE जरूर कीजिएगा, और ज़्यादा अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हो, उनको भी अच्छा लगेगा, उनको भी फ़ायदा होगा और आगे यूट्यूब भी इन वीडियो को रिकमेंड करेगा, ठीक है। तो वीडियो को देखने के लिए थैंक यू, बाय।